आलिया भट जीवनी आलिया भट एक भारतिय अभिनेत्री और सिंगह हैं वह वर्तमान समय में भारत की बहतरीन अभिनेत्रियों में सुमार हैं और लगातार सुपर फिल्में कर रही हैं फिल्म जगत में आने से पहले आलिया का वजन काफी ज़्यादा था लेकिन उन्होंने अपने वजन पर कड़ी मेहनत करके फिल्म स्टुडेंट ओफ दा इयर में एक ग्लेमरस लड़की की भूमिका अदा की आलिया ने सिर्फ तीन माह के अंदर अपना सोलह किलो वजन कम किया अपनी ही बहन पूजा भट की तरह आलिया बेहत खूबसूरत देखती है आलिया भट अपने प्रोड्यूसर करिये की शुरुवात फिल्म डालिंग से करने जा रही है प्रिश्थ भूमी आलिया भट का जन्म 15 मार्च 1993 को बॉलिवुड के मसहूर फिल्म निर्देशक महेश भट और फिल्म अभिनेत्री सोनी राजदान के घर में हुआ उनके पिता गुजराती मूल के ब्राहमन है तो वहीं उनकी माता जर्मन मूल की भारतिय कश्मीरी है आलिया भट के पास भारतिय नागरिक्ता नहीं है और नहीं उनके पास भारतिय पासपोर्ट है उन्होंने ब्रिटेन की नागरिता ली है और उनके पास सयुक्त राजशाही पासपोर्ट भी है पढ़ाई आलिया भट ने ज्यादा पढ़ाई नहीं की है उन्होंने मात्र स्कूल लेवल तक पढ़ाई की है उनकी कॉलेज की पढ़ाई फिल्मों में उनके करिय के कारण नहीं शुरू हो सकी शादी, आलिया भट ने 14 अप्रेल 2022 को रनबीर कपूर से शादी की है, बता दे के नवंबर 2022 में इस कपल की एक प्यारी सी बेटी हुई है करियर, उनके फिल्मी करियर की शुरुआद बाल कलाकार की तौर पर फिल्म संधर्श से हुई थी जिसमें उन्होंने चोटी प्रीती जिन्टा का रोल अदा किया था लेकिन मुख्य अभिनेत्री के तौर पर उनके करियर की शुरुआद करन जोहर की फिल्म स्टुडेंट से हुई थी आई जिसमें उन्होंने वरुन धवन और सिद्धार्थ मलहुत्रा के साथ काम किया था। स्टुडेंट ओफ दई येर में उनकी एक्टिंग को काफी सराहना मिली जिसके बाद उन्होंने इम्तियाज अली की फिल्म हाइवे टू स्टेट्स और हमती शर्मा की द वह मॉडलिंग भी करती हैं। इसके अलावा उनके पास महान गायन कोशल भी है। आलिया अपनी खूबसूरती की वज़ह से युवाओं में काफी लोक्रिय हैं। प्रसिद फिल्म में स्टुडेंट ओफ दाइयर, हाइवे, टू स्टेट्स, हमती शर्मा की दुलहनिया और गली बोए। आने वाली फिल्म में आलिया की आने वाली फिल्म ब्रहमास्त्र और गंगुबाई का ठियावरी, RRR और डालेंग्स है। खाल ही में उन्होंने बहुबली के प्रसिद्र डाइरेक्टर राजा मॉली की बड़े बज़र की फिल्म RRR को साइन किया है, जिसमें व आलिया सहाथ आने वाली फिल्म बॉरेंग्स है।